और देखिए बड़ी खबर, आज भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो दो हज़ार चौबीस का होगा शुभारंभ। दिल्ली के भारत मंडपम में कार्यक्रम का आयोजन होगा। पीएम मोदी भी कार्यक्रम में शामिल होंगे। ऑटो उद्योग के अधिकारियों को संबोधित करेंगे प्रधानमंत्री मोदी। आज शाम साढ़े चार बजे अधिकारियों को संबोधित करेंगे। तो आज शाम साढ़े चार बजे का ये वक्त रहेगा जब इस पूरे कार्यक्रम का आगाज होगा और आज शाम साढ़े चार बजे अधिकारियों को संबोधित करेंगे प्रधानमंत्री मोदी। आज भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो दो हज़ार चौबीस का शुभारंभ होगा। दिल्ली के भारत मंडपम में कार्यक्रम का आयोजन हुआ है और पीएम मोदी इस कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। न सिर्फ शामिल हो रहे हैं बल्कि ऑटो उद्योग के जो अधिकारी हैं उनको संबोधित भी करेंगे प्रधानमंत्री मोदी। आज शाम साढ़े चार बजे अधिकारियों को संबोधित करेंगे प्रधानमंत्री मोदी। आज भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो का हो रहा है शुभारंभ। दिल्ली के भारत मंडपम में कार्यक्रम का आयोजन होगा। पीएम मोदी कार्यक्रम का हिस्सा होंगे और पीएम मोदी बाकायदा संबोधित भी करेंगे ऑटो उद्योग के अधिकारियों को। तो आज भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो दो हज़ार चौबीस का शुभारंभ और भारत मंडपम में ये दरअसल अब पूरा कार्यक्रम आयोजित है। आज भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो दो हज़ार चौबीस का शुभारंभ होगा। पीएम मोदी इस कार्यक्रम का हिस्सा होंगे। पीएम मोदी इस दौरान में संबोधन भी करने वाले हैं। पीएम मोदी का संबोधन भी रहेगा भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो दो हज़ार चौबीस में। ऑटो उद्योग के लिए इसे बेहद खास माना जा रहा है और क्योंकि देखिए हर क्षेत्र पर फोकस इस वक्त किया जा रहा है सरकार की ओर से, तो ऑटो उद्योग जो है उस दिशा में भी इसे बड़ा स्ट्रॉन्ग अप्रोच माना जा रहा है।
और देखिए, पहला भारत का मोबिलिटी एक्सपो होने जा रहा है। कई सारे प्रोडक्ट से लेकर कई सारी टेक्निक्स को शोकेस कुल मिलाकर किया जाएगा। इस बीच अगली खबर का रुख करते हैं मध्य प्रदेश से। आज से लागू होगी साइबर तहसील परियोजना। उज्जैन से परियोजना की शुरुआत की जाएगी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह लॉन्च करेंगे। डॉक्टर मोहन यादव मुख्यमंत्री हैं मध्य प्रदेश के, वो भी इस दौरान मौजूद रहने वाले हैं। तो आपको बता दें कि ये परियोजना आज से शुरू होने जा रही है। प्रदेश के सभी जिलों में दो फरवरी यानी कि आज से साइबर तहसील व्यवस्था लागू की जाएगी। अमित शाह के द्वारा, गृह मंत्री के द्वारा लॉन्च की जाएगी। मध्य प्रदेश के सभी जिलों में दो फरवरी से लॉन्च किया जाना था इसको। उज्जैन में आयोजित कार्यक्रम से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह इसे लॉन्च करेंगे। साथ साथ में मुख्यमंत्री मोहन यादव भी मौजूद रहने वाले हैं। और आपको ये भी बता दें कि इसको लेकर राजस्व विभाग ने सभी जिला कलेक्टर्स को पत्र लिखा है। दो फरवरी को उज्जैन में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह साइबर तहसील को पूरे प्रदेश में लॉन्च करने जा रहे हैं। आज इस कार्यक्रम का सभी तहसील कार्यालय पर प्रसारण भी किया जाएगा। आपको ये भी बता दें कि मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की पिछली कैबिनेट ने सभी जिलों में साइबर तहसील लागू करने के निर्देश दिए थे और अभी बारह जिलों में संचालित है साइबर तहसील। आज दोबारा से लॉन्च किया जा रहा है। और जनता को फायदे की बात करें तो इस व्यवस्था से प्रदेश के किसी भी जिले में बिना आवेदन दिए रजिस्ट्री होते ही पंद्रह दिन में नामांतरण स्वतः हो जाएगा और खसरा नक्शा में भी तत्काल सुधार किया जा सकेगा। इस प्रक्रिया को अविवादित नामांतरण और बंटवारे के प्रकरणों में लागू किया जाएगा। साइबर तहसील के माध्यम से ऑनलाइन पेपरलेस और फेसलेस प्रक्रिया से नामांतरण होने से शासन सुशासन से सुराज की दिशा में आगे बढ़ेगा। तो आज गृह मंत्री अमित शाह के साथ साथ में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव की मौजूदगी में लॉन्च किया जाएगा साइबर तहसील परियोजना को। नजरें लगातार परियोजना पे बनी हुई हैं। आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण और साइबर सिक्योरिटी की बात करें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुए या देश के बड़े दिग्गज नेता हुए, सभी चिंता व्यक्त कर चुके हैं और उस कड़ी में भी लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। मध्य प्रदेश से खबर, आज से साइबर तहसील लागू किया जाएगा। साइबर तहसील परियोजना की शुरुआत आज से मध्य प्रदेश में कर दी जाएगी, जहां पर गृह मंत्री अमित शाह मौजूद रहने वाले हैं। उज्जैन में खासा कार्यक्रम आयोजित किया गया है।
और चलिए आगे बढ़ते हैं, आपको बता दें कि झारखंड बीजेपी विधायक दल की बैठक आज होनी है। आज सुबह ग्यारह बजे बैठक होगी। विधायक दल की यह बैठक होनी है। राष्ट्रपति शासन लागू कराने को लेकर चर्चा की जाएगी। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, लगातार झारखंड की सियासत में काफी उठापटक नजर आ रही है और ऐसे में बीजेपी विधायक दल की आज बैठक होनी है। और ये कहा जा रहा है कि इस विधायक दल की बैठक में जब सुबह ये बैठक होगी, ग्यारह बजे का समय निर्धारित किया गया है, तो फिर राष्ट्रपति शासन लागू कराने को लेकर चर्चा की जाएगी, क्योंकि पूरी कोशिश बीजेपी की होगी कि राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाए। एक तरफ hemant soren और उनकी पार्टी जे एम एम लगातार ये कोशिश में है कि किसी भी तरीके से सत्ता हाथ से ना जाए। हालांकि hemant soren की मुश्किलें बहुत बड़ी भी नजर आ रही हैं और गिरफ्तारी तक उनकी हो चुकी है, लेकिन दूसरी तरफ बीजेपी बहुत ज्यादा एक्टिव हो चुकी है और ग्यारह बजे बीजेपी विधायक दल की बैठक बुलाई गई है। राष्ट्रपति शासन लागू करने को लेकर कहा जा रहा है कि ये चर्चा की जानी है। अब देखना होगा कि आज क्या फैसला इस विधायक दल की बैठक में लिया जाता है और क्या होता है कि क्या बीजेपी जिस सोच के साथ आगे बढ़ रही है उसे पूरा कर पाती है या फिर कोई रणनीति अलग जे एम एम की तरफ से बना ली जाती है।
और चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको बता दें, आज झारखंड में प्रवेश करेगी भारत जोड़ो न्याय यात्रा। राजनीतिक उथल पुथल के बीच झारखंड पहुंचेगी यात्रा। पश्चिम बंगाल से झारखंड में प्रवेश करेगी यात्रा। आज दोपहर करीब तीन बजे पाकुड़ पहुंचेगी यात्रा।
तो देखिए, लगातार राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा चल रही है और अब भारत जोड़ो न्याय यात्रा झारखंड में प्रवेश करेगी। आज दोपहर करीबन तीन बजे पाकुड़ में न्याय यात्रा पहुंचेगी, झारखंड में प्रवेश करेगी भारत जोड़ो न्याय यात्रा। इससे पहले आप असम की तस्वीर देख चुके हैं, पश्चिम बंगाल की तस्वीर देख चुके हैं, बिहार की तस्वीर देख चुके हैं और अब झारखंड, जहां पर आप राजनीतिक समीकरण भी लगातार देख रहे हैं किस तरह के बने हुए हैं, उठापटक लगातार चल रही है। और अब झारखंड में भारत जोड़ो न्याय यात्रा पहुंच रही है। लगभग तीन बजे माना जा रहा है कि तीन बजे पाकुड़ में उनकी जो न्याय यात्रा है वो पहुंच जाएगी। तो राहुल गांधी की न्याय यात्रा लगातार जारी है और पश्चिम बंगाल से झारखंड में प्रवेश करेगी राहुल गांधी की न्याय यात्रा। आज दोपहर करीबन तीन बजे अनुमान है कि पाकुड़ में उनकी यात्रा पहुंच जाएगी। वहां पर भी जो उनके कार्यकर्ता हैं वो तैयार हैं, राहुल गांधी के लिए पूरी फौज तैयार है। और इस बीच क्योंकि देखिए लगातार ऐसी तस्वीरें आप देख रहे हैं जहां पर राहुल गांधी अपने कार्यकर्ताओं के बीच में हैं, जो लोग उनको पसंद करते हैं, आमजन के साथ में जुड़ने का जो उनका प्रयास है उसमें लगातार वो एक्शन लेते हुए नजर आ रहे हैं। और देखिए अखबारों में सबसे महत्वपूर्ण खबर है बजट। हर अखबार ने अपने अपने हिसाब से पूरे बजट को एक्सप्लेन किया है और क्योंकि मेरे पास इस वक्त दो अखबार हैं जिनमें एक है अमर उजाला। अमर उजाला में आप पूरा फ्रंट से लेकर देखेंगे पूरा का पूरा पेपर आज बजट पर ही है एक्सप्लेन करते हुए। इसके अलावा दैनिक भास्कर की अगर बात करते हैं तो दैनिक भास्कर ने अपना स्पेशल एडिशन निकाला है बजट भास्कर, जिसमें आपको ये अलग तरीके से आज भास्कर का रंगरूप नजर आएगा और इसमें पूरा एलोबरेट किया गया कि किस तरीके से ये जो इंटरिम बजट है इसमें पूरा का पूरा एक बैलेंस करने की कोशिश की है। और जैसा देखिए जिक्र किया जा रहा था कि इसमें महिलाओं पर पूरा फोकस होगा, तो महिलाओं पर फोकस है, युवाओं पर फोकस है, यानी जो पीएम मोदी ने जिन चार वर्गों की बात की थी, जिन चार जातियों की बात की थी, उन्हीं चार जातियों को प्राथमिकता से इस पूरे बजट में कवर करने की कोशिश की गई है और उस लिहाज से ये बजट उनको भी सुहावना लगे इस तरीके से ही इसको प्रदर्शित किया गया। देखिए महिला, युवा, गरीब और किसान को पूरा साधने का जतन है। तीन करोड़ लखपति दीदी बनेंगी महिलाओं के। पीएम मोदी का वो बयान आपको याद होगा जब उन्होंने मंच से कहा था कि हमारी पूरी कोशिश है कि हम लखपति दीदी पर काम करें और एक करोड़ अचीवमेंट है और इस टारगेट को तीन करोड़ तक लेकर जाना है। दो करोड़ घर बनाए जाएंगे पाँच सालों के अंदर, तीन गुना बढ़ा है आयकर संग्रह, लेकिन टैक्स स्लैब यथावत रहेगा क्योंकि लोग देखिए एक आम जन, एक नौकरी पेशा आदमी को क्या उम्मीद होती है, उसको उम्मीद होती है कि टैक्स स्लैब में उसको छूट दी जाए, लेकिन टैक्स स्लैब जो पहले थी वही बरकरार है।
उस बीच बजट सत्र की शुरुआत से पहले सांसदों ने लगाए जय श्री राम के नारे, ये भी देखने को मिला। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बजट पढ़ना जब शुरू किया तो शुरुआत में कहा कि हमारी सरकार ने अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त में राशन उपलब्ध करवाया है और सीतारमण ने अपना अंतरिम बजट पेश किया। इसके बाद ना इनकम टैक्स में कोई राहत मिली है, ना ही फसलों में कुछ एम एस पी की बढ़ोतरी की गई है। मिडिल क्लास की बात करें तो उनके लिए हाउसिंग स्कीम लाई गई है और इसके साथ में रूफटॉप सोलर से तीन सौ यूनिट तक बिजली फ्री का भी ऐलान कर दिया गया है। तो कुल मिलाकर ये बजट बहुत अच्छा भी रहा, अंतरिम बजट, हालांकि ज्यादा एक्सपेक्टेशन इससे थी भी नहीं। हेडलाइंस की बात करें तो हिंदुस्तान मेरे पास अंतरिम बजट दो हज़ार चौबीस और पच्चीस, वित्त मंत्री सीतारमण ने लोक लुभावन घोषणाएं नहीं की, दस वर्षों की उपलब्धियां सरकार की गिनाई, क्योंकि चुनाव होने जा रहे हैं, गिनाना बनता भी था। खुद पर भरोसे का बजट हेडलाइन दी गई है। वहीं अगर इंग्लिश अखबार बिजनेस स्टैंडर्ड की बात की जाए तो high on confidence not on populism, मतलब कॉन्फिडेंस इस बजट का हाई रहा। वहीं अभी पूजा जिक्र भी कर रही थी कई सारे अहम बिंदुओं का, उसमें से अगर मोटे मोटे में देखा जाए तो पांच पॉइंट, आयकर दरों में बदलाव नहीं किया गया है, सेहत पर खासा जोर दिया गया है क्योंकि मौजूदा अस्पताल के ऊपर अवसंरचना का इस्तेमाल कर सकेगा आ, सरकार, अधिक मेडिकल कॉलेजेस खोलेगी, इसका भी ऐलान किया गया है। मुफ्त में बिजली का ऐलान अभी हमने आपको बताया, कहा गया है प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के तहत सोलर पैनल के जरिए एक करोड़ परिवारों को हर महीने तीन सौ यूनिट दी जाएगी, दो करोड़ घर बनाए जाएंगे और नए रेल गलियारे भी बनाए जाएंगे।
और इसी के साथ देखिए, बजट में निर्मला सीतारमण ने यह भी कहा कि हमारी सरकार ने सामाजिक न्याय को जमीन पर उतारा है। सरकार के सम्मान निधि से ग्यारह करोड़ किसानों को मदद मिली है, पच्चीस करोड़ लोगों को गरीबी से निकाला है। और इसको लेकर कल काफी चर्चा हुई जब बजट आया, जब भाषण निर्मला सीतारमण की तरफ से दिया गया तो उन्होंने कहा कि किस तरीके से लगातार सरकार लोगों के उत्थान के लिए काम कर रही है और जो ये आंकड़ा है काफी ज्यादा बड़ा है। तो वहीं तरफ आप देखिए उनकी तरफ से जो जो बातें कही गई हैं, बड़ी बात है, वो bharat चौबीस आपको लगातार बता रहा है।
In the second term, our government, under the leadership of Honorable Prime Minister, doubled down on its responsibilities to build a prosperous country with comprehensive development of all people and all regions. Our government strengthened its mantra to Sabka Saath, Sabka Vikas and Sabka Vishwas. Our development philosophy covered all elements of inclusivity, namely social inclusivity through coverage of all strata of the society and geographical in- inclusivity through development of all regions of the country. With the whole of nation approach of Sabka Prayas, the country overcame the challenges of once in a century pandemic, took long strides towards Atmanirbhar Bharat, committed to Panch Pran and laid solid foundations for the Amrit Kal.
और बजट पर पीएम मोदी ने कहा, समानता का बजट। इस बजट में दो हज़ार सैंतालीस के विकसित भारत के लक्ष्य की नींव को पूरा करने की गारंटी है। पीएम ने निर्मला सीतारमन को बधाई भी दी।
आज का ये बजट इंटरिम बजट तो है ही, लेकिन ये बजट इंक्लूसिव और इनोवेटिव बजट है। इस बजट में कंटिन्यूटी का कॉन्फिडेंस है। ये बजट विकसित भारत के चार स्तंभ युवा, गरीब, महिला और किसान सभी को एम्पावर करेगा। निर्मला जी का ये बजट देश के भविष्य के निर्माण का बजट है। इस बजट में ट्वेंटी फोर्टी सेवन के विकसित भारत की नींव को मजबूत करने की गारंटी है। मैं निर्मला जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों, इस बजट में युवा भारत की युवा आकांक्षाओं का, भारत की यंग एस्पिरेशंस का प्रतिबिंब है। बजट में दो महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। रिसर्च और इनोवेशन पर एक लाख करोड़ रुपए का फंड बनाने की घोषणा की गई है। बजट में स्टार्टअप्स को मिलने वाली टैक्स छूट के विस्तार का भी ऐलान किया गया है। साथियों, इस बजट में फिस्कल डेफिसिट को नियंत्रण में रखते हुए कैपिटल एक्सपेंडिचर को ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह करोड़ रुपए की ऐतिहासिक ऊंचाई दी गई है। अर्थशास्त्रियों की भाषा में कहें तो एक प्रकार से स्वीट स्पॉट है। इससे भारत में इक्कीसवीं सदी के आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण के साथ ही युवाओं के लिए अनगिनत रोजगार के नए अवसर तैयार होंगे। बजट में वंदे भारत स्टैंडर्ड की चालीस हजार आधुनिक बोगियां बनाकर उन्हें सामान्य यात्री ट्रेनों में लगाने का ऐलान किया गया है। इससे देश के अलग अलग रेल रूट पर करोड़ों यात्रियों में आरामदायक यात्रा का अनुभव बढ़ेगा। साथियों, हम एक बड़ा लक्ष्य तय करते हैं, उसे प्राप्त करते हैं और फिर उससे भी बड़ा लक्ष्य अपने लिए तय करते हैं। गरीबों के लिए हमने गांवों और शहरों में चार करोड़ से अधिक घर बनाए। अब हमने दो करोड़ और नए घर बनाने का लक्ष्य रखा है। हमने दो करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी बनाने का लक्ष्य रखा था। अब इस लक्ष्य को बढ़ाकर तीन करोड़ लखपति दीदी बनाने का कर दिया गया है। आयुष्मान भारत योजना ने गरीबों की बहुत मदद की है। अब आंगनवाड़ी और आशा वर्कर उन सबको इस योजना का लाभ मिलेगा। साथियों, इस बजट में गरीब और मध्यम वर्ग को एम्पावर करने, उनके लिए आय के नए अवसर बनाने पर भी बहुत जोर दिया गया है। रूफटॉप सोलर अभियान में एक करोड़ परिवारों को सोलर रूफटॉप के माध्यम से मुफ्त बिजली प्राप्त होगी। सोलर रूफटॉप के माध्यम से मुफ्त बिजली प्राप्त होगी।
इतना ही नहीं, सरकार को अतिरिक्त बिजली बेचकर लोगों को पंद्रह से बीस हजार प्रतिवर्ष की आय भी होगी और ये हर परिवार को होगी।
देखिए, सरकार बहुत ही कॉन्फिडेंट है अपने नेक्स्ट टेन्योर के लिए और इस बात की पहले से ही कयास लग रहे थे कि इसलिए बहुत ज़्यादा ऐसी घोषणा इसमें नहीं होगी। और सरकार का दावा है कि ट्वेंटी फोर्टी सेवन का जो विजन हमने देखा है, जो तैयार किया है, उस विजन पर ही हम काम कर रहे हैं और उस लिहाज से ही इंटरिम बजट भी तैयार हुआ। देखिए, वंदे भारत स्टैंडर्ड की बनेंगी चालीस हज़ार रेल कोच, ज़्यादा भीड़ वाले रेल मार्गों के लिए अलग कॉरिडोर होगा। ग्यारह फीसद बढ़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बजट। तो इस बजट के जरिए किस तरह से इसको इस्तेमाल किया जाएगा और कैसे रेलवे सिस्टम को और दुरुस्त किया जाएगा, इस पर भी फोकस है। वंदे भारत स्टैंडर्ड के बनेंगे चालीस हज़ार रेल कोच, ज़्यादा भीड़ वाले जो रेल मार्ग हैं उनके लिए अलग से कॉरिडोर होगा और ग्यारह परसेंट इंफ्रास्ट्रक्चर का बजट बढ़ा गया है।
तो देखिए, तीन आर्थिक रेल गलियारे बनाए जाएंगे। इसमें ऊर्जा, खनिज एवं सीमेंट बंदरगाह संपर्क और यातायात गलियारे शामिल हैं। कुल मिलाकर चालीस हजार बोगियां वंदे भारत के तहत अपग्रेड की जाएंगी। वहीं दो करोड़ नए घर भी बनाए जाएंगे। आशा वर्कर्स को आयुष्मान भारत योजना के दायरे में लाया जाएगा, बजट में ऐलान किया गया है। तीन करोड़ महिला बनेंगी लखपति दीदी।
आगे बढ़ते हैं, बजट से राजस्थान को बारह फीसदी ज्यादा पैसा मिलेगा। केंद्रीय करों के हिस्से से मिलेंगे तिहत्तर हजार पांच सौ चार करोड़। वहीं पर्यटन विकास के लिए ब्याज मुफ्त कर्ज होगा। तो किस तरीके से जो राजस्थान है उसको इस बजट से फायदा मिलेगा, ये बता रहे हैं आयुषी।
बिल्कुल, और आगे बढ़ते आपको बता दें, एम पी में बनेगा खनिज सीमेंट कॉरिडोर। केंद्रीय करों से पैंतीस सौ माफी चाहूंगी पैंसठ सौ करोड़ रुपए अतिरिक्त मिलेंगे।
और चलिए आगे बढ़ा, केंद्रीय बजट की सुविधाओं से हरियाणा का विकास भरेगा उड़ान, मध्यम वर्ग के लिए आवास का सपना पूरा होगा। तो ये हरियाणा को लेकर भी एक बड़ी जानकारी इस वक्त है। हरियाणा का विकास उड़ान भरेगा और मध्यम वर्ग के लिए आवास का सपना साकार होगा।
बजट पर केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि ये बजट ऐतिहासिक है, विकसित और आत्मनिर्भर भारत का लक्ष्य पूरा होगा। केंद्रीय मंत्री वी के सिंह और पशुपति पारस ने कहा कि नए भारत का नया बजट अच्छा है।
तो बजट को लेकर केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी का रिएक्शन सामने आया है। उन्होंने कहा कि लोगों की आकांक्षाओं को पी एम मोदी ने पूरा किया है, तो वहीं कांग्रेस के करप्शन को जनता ने समाप्त किया है।